हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। और आज जो अपना टॉपिक है वह है मोटर दुर्घटना से रिलेटेड है। supreme court ने पुलिस द्वारा पहली दुर, पहली दुर्घट दुर्घटना रिपोर्ट दर्ज करने के लिए कई दिशा निर्देश जारी किए हैं, जो स्पेशल पुलिस यूनिट गठन करने को कहा। इसके बारे में काफ़ी बढ़िया हम जजमेंट के बारे में बात करेंगे, काफ़ी ऐसा मैटर बात करेंगे जिसको जानने के बाद में आप वाकई कहेंगे कि हाँ, जो supreme court ने किया काफ़ी अच्छा आदेश था, काफ़ी अच्छा काम किया। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 और संबंधित नियमों का उचित अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए न्यायालय ने सभी राज्यों के पुलिस विभाग को तीन महीने के भीतर प्रत्येक पुलिस स्टेशन में एक स्पेशल यूनिट और प्रशिक्षित पुलिस अधिकारियों को तैनात करने का निर्देश दिया। जस्टिस एस अब्दुल नाजिर और जस्टिस जे के माहेश्वरी की पीठ ने कहा कि एमवी संशोधन मतलब मोटर व्हीकल संशोधन अधिनियम और उसके तहत बनाए गए नियमों के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए मोटर दुर्घटना दावा मामलों से निपटने के लिए निर्देशित प्रशिक्षित पुलिस कर्मियों की प्रतिनियुक्ति की आवश्यकता है। इसके अलावा मोटर दुर्घटनाओं से संबंधित मामलों से निपटने के तरीके पर बेंच द्वारा पुलिस और बीमा कंपनियों को जारी किए गए प्रमुख दिशा निर्देश यह दिए गए हैं। किसी सार्वजनिक स्थान पर किसी मोटर वाहन द्वारा सड़क दुर्घटना की सूचना प्राप्त होने पर संबंधित थाना अध्यक्ष मोटर वाहन संशोधन अधिनियम की धारा एक सौ उनसठ के अनुसार कार्रवाई करें। मोटर वाहन संशोधन नियमावली 2022 के अनुसार एफआईआर दर्ज करने के बाद जांच अधिकारी को प्रथम दुर्घटना रिपोर्ट 48 घंटे के भीतर दावा ट्रिब्यूनल को देनी होगी। अंतरिम दुर्घटना रिपोर्ट और विस्तृत दुर्घटना रिपोर्ट भी निर्धारित समय सीमा के भीतर दावा ट्रिब्यूनल के समक्ष दायर की जानी चाहिए, जो काफ़ी रोचक है। पंजीकरण अधिकारी को वाहन के रजिस्ट्रेशन, ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन की फिटनेस परमिट और अन्य सहायक मुद्दों को वेरीफाई करना चाहिए और पुलिस अधिकारी के समन्वय में दावा ट्रिब्यूनल के समक्ष रिपोर्ट प्रस्तुत करना चाहिए। फ्लो चार्ट और अन्य सभी दस्तावेज जैसा कि नियमों में निर्देशित है या तो स्थानीय भाषा या अंग्रेजी भाषा में होंगे। जांच अधिकारी कार्रवाई के संबंध में पीड़ितों, कानूनी प्रतिनिधियों, चालकों, मालिकों, बीमा कंपनियों और अन्य हितधारकों को सूचित करेगा कि ट्रिब्यूनल के समक्ष गवाहों को पेश करने के लिए कदम उठाएगा।
पुलिस थानों को दावा ट्रिब्यूनल से जोड़ने वाले वितरणों मेमो हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल द्वारा समय समय पर जारी किए जाएंगे यदि पहले से जारी नहीं किए गए हैं। दावा ट्रिब्यूनल को निर्देशित किया जाता है कि वह उचित और सही मुआवजे देने के इरादे से बीमा कंपनी के नामित अधिकारी के प्रभाव की जांच करें। इस तरह के संतुष्ट दर्ज करने के बाद निपटान को एमबी संशोधन अधिनियम की धारा एक सौ उनचास दो के तहत दर्ज किया जाना चाहिए, जो दावेदार को सहमति के अधीन है। यदि दावेदार इस स्वीकार करने के लिए तैयार है तो सुनवाई के लिए एक तारीख तय की जानी चाहिए और दस्तावेजों और अन्य सबूतों को ध्यान के ध्यान की मांग सबूतों को देने की मांग करने की अनुमति दी जानी चाहिए। कोर्ट के कोर्ट ने जनरल इंश्योरेंस काउंसिल और सभी बीमा कंपनियों को एमबी संशोधन अधिनियम की धारा एक सौ उनचास के शासनादेश और नियमों का पालन करने के लिए उचित निर्देश जारी करने का निर्देश दिया। नियम 24 में निर्धारित उचित नियम 24 में निर्धारित नोडल अधिकारी एवं नियम 23 में निर्धारित नामित अधिकारी की नियुक्ति तत्काल अधिसूचित की जाए। या दावेदार एमबी संशोधन अधिनियम की धारा एक या एक के तहत सहारा लेते हैं तो उन्हें दुर्घटना के स्थान के उचित पक्ष के रूप में दावा याचिका में प्रतिवादी के रूप में बीमा कंपनी के नोडल अधिकारी नामित अधिकारी के रूप में शामिल होने का निर्देश दिया गया है, है जहां थाना पुलिस द्वारा प्राथमिकी दर्ज की गई है। न्यायालय ने हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल, राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण और राज्य न्यायिक अकादमियों से कानून के जनादेश को सूचित करने के लिए एमबी संशोधन अधिनियम और एमबी 65 संशोधन नियम 2022 के अध्याय 11 और 12 के संशोधनों प्रावधानों के तहत संबंधों में सभी हितधारकों को जल्द से जल्द संवेदनशील बनाने का आग्रह किया। बीमा कंपनी द्वारा देयता पर विवाद करने पर दावा ट्रिब्यूनल स्थानीय आयुक्त के माध्यम से साक्ष्य दर्ज करेगा। ऐसी स्थानीय आयुक्त की फीस और खर्चा बीमा कंपनी द्वारा वहन किया जाएगा। राष्ट्रीय प्राधिकरण को किसी तकनीकी एजन, एजेंसी के समन्वय में एमबी संशोधन अधिनियम और नियमों के प्रावधानों को पूरा करने के लिए हितधारकों के समन्वय और सुविधा के लिए एक संयुक्त वेब पोर्टल प्लेटफॉर्म विकसित करने के लिए उचित कदम उठाना चाहिए। कोर्ट द्वारा जारी दिशा निर्देश। सार्वजनिक स्थान पर मोटर वाहन के उपयोग से सड़क दुर्घटना के संबंध में सूचना प्राप्त होने पर संबंधित एसएचओ एमबी संशोधन अधिनियम की धारा एक के अनुसार कदम उठाएगा। प्राथमिकी दर्ज करने के बाद जांच अधिकारी एमवी संशोधन अधिनियम 2022 में निर्दिष्ट उपायों के अनुसार सहारा लेगा और दावा ट्रिब्यूनल को 48 घंटे के भीतर एफआईआर जमा करेगा। नियमों के प्रावधानों के अनु, अनुपालन के अधीन समय सीमा के भीतर एफआईआर और डीएआर को दावा ट्रिब्यूनल के समक्ष दायर किया जाएगा। पंजीकरण अधिकारी वाहन के पंजीकरण, ड्राइविंग लाइसेंस, वाहन की फिटनेस परमिट और अन्य सहायक मुद्दों को सत्यापित करने के लिए बाध्य है और दावा ट्रिब्यूनल के समक्ष पुलिस अधिकारी के समन्वय में रिपोर्ट प्रस्तुत करेगा। फ्लो चार्ट व सभी अन्य दस्तावेज जैसा कि नियमों में निर्दिष्ट हैं, या तो स्थानीय भाषा या अंग्रेजी भाषा में होंगे। जांच अधिकारी कार्रवाई से संबंध में पीड़ितों, कानूनी प्रतिनिधियों, चालकों और मालिकों, बीमा कंपनियों और अन्य हितधारकों को सूचित करेगा कि ट्रिब्यूनल के समक्ष गवाहों को पेश करने के लिए कदम उठाए। निर्देश संख्या तीन को लागू करने के उद्देश्य से उन्हें दावा ट्रिब्यूनल के साथ संलग्न होने वाले पुलिस स्टेशनों का विवरण आवश्यक है। इसलिए नियमों का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए यदि पहले से जारी नहीं किया गया है तो समय-समय पर हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल द्वारा दावा ट्रिब्यूनल को पुलिस स्टेशनों को संलग्न करने वाले वितरण मेमो में मेमो जारी किए जाएंगे। एमवी संशोधन अधिनियम और नियम जैसा कि यह ऊपर चर्चा की गई है कि जांच अधिकारी की भूमिका बहुत महत्व है, पूर्ण है, उसे निर्धारित समय सीमा के भीतर नियमों के प्रावधानों का पालन करना आवश्यक है। इसलिए एमवी संशोधन अधिनियम उसके तहत बनाए गए नियमों के अनुसार के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए मोटर वाहन दावा मामलों से निपटने के लिए निर्दिष्ट प्रशिक्षित पुलिस कर्मियों की प्रतिनियुक्ति की जानी आवश्यक है। इसलिए हमें निर्देश देते हैं कि प्रत्येक राज्य, केंद्र शासित प्रदेश में मुख्य सचिव, पुलिस महानिदेशक प्रत्येक पुलिस स्टेशन या शहर स्तर पर एक विशेष इकाई विकसित करेगा। एमवी संशोधन अधिनियम और नियम के प्रावधानों का अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए इस आदेश की तिथि से तीन महीने की अवधि के भीतर प्रशिक्षित पुलिस कर्मियों को तैनात करेगा। पुलिस स्टेशन से एफआईआर प्राप्त होने पर दावा ट्रिब्यूनल ऐसे एफआईआर को विधि विविध आवेदन के रूप में पंजीकृत करेगा। उक्त एफआईआर के संबंध में जांच अधिकारी द्वारा एफआईआर और डीएआर दाखिल करने पर इसे उसी विविध आवेदन के साथ संलग्न किया जाएगा।
दावा ट्रिब्यूनल एमवी संशोधन अधिनियम और नियम की धारा एक सौ उनचास के उद्देश्य को पूरा करने के लिए उक्त आवेदन में उचित आदेश पारित करेगा, जैसा कि ऊपर चर्चा की गई है। दावा ट्रिब्यूनल को निर्देश दिया जाता है कि वह बीमा कंपनी के नामित अधिकारी के न्यायोचित और उचित मुआवजे के आशय के प्रस्ताव से स्वयं को संतुष्ट करें। इस तरह की संतुष्ट, संतुष्टि दर्ज करने के बाद समझौता एमवी संशोधन अधिनियम की धारा एक सौ उनचास दो के तहत दर्ज किया जाएगा, जो दावेदार को सहमत के अधीन है। यदि दावेदार दावे, दावेदार इसे स्वीकार करने के लिए तैयार नहीं है तो सुनवाई के लिए तारीख तय की जाए और दस्तावेजों को पेश करने का मौका दिया जाए और वृद्धि की मांग करने वाले अन्य साक्ष्य याचिका पर फैसला किया जाए। उक्त घटना में उक्त जांच केवल मुआवजे की वृद्धि तक सीमित ही सीमित होगी, दावेदारों पर जिम्मेदारी स्थानांतरित होगी। सामान्य बीमा परिषद और सभी बीमा कंपनियों को निर्देशित किया जाता है कि वह एमवी संशोधन अधिनियम और संशोधन नियम की धारा एक सौ उनचास के शासनादेश का पालन करने के लिए उचित निर्देश जारी करें। नियम 24 में निर्धारित नोडल अधिकारी एवं नियम 23 में निर्धारित नामित अधिकारी की नियुक्ति तत्काल अधिसूचित की जाएगी और संशोधित आदेश भी समय-समय पर सभी थानों हितधारकों को सूची, अधिसूचित किया जाएगा। यदि दावेदार एमवी संशोधन अधिनियम की धारा एक सौ चौंसठ या एक सौ छियासठ के तहत आवेदन दायर करता तो सूचना प्राप्त पर धारा एक सौ उनचास के तहत पंजीकृत विविध आवेदनों को दावा ट्रिब्यूनल को भेजा जाएगा, जहां दावा ट्रिब्यूनल द्वारा एक सौ चौंसठ या एक सौ छियासठ के तहत आवेदन लंबित है। या दावेकर्ता का कर्ताओं या मृतक के कानूनी प्रतिनिधि निधियों या अलग-अलग हाई कोर्ट के क्षेत्र क्षेत्रीय अधिकार क्षेत्र में अलग-अलग दावा याचिका दायर की गई की है। उक्त स्थिति में दावे, दावेदारों द्वारा दायर की गई पहली दावा याचिका कानूनी प्रतिनिधि को उक्त दावा ट्रिब्यूनल द्वारा रखा जाएगा और बाद की दावा याचिकाओं को दावा ट्रिब्यूनल को स्थानांतरित कर दिया जाएगा, जहां पहली दावा याचिका दायर की गई थी और लंबित थी। या यहाँ यह स्पष्ट किया जाता है कि विभिन्न हाई कोर्ट के क्षेत्रीय अधिकार क्षेत्र में दायर अन्य दावा याचिकाओं के स्थानांतरण की मांग करने वाले दा, दावेदारों को इस न्यायालय के समक्ष आवेदन करने की आवश्यकता नहीं है। हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल इस न्यायालय के निर्देशों के अनुपालन में इस संबंध में उचित कदम उठाएंगे और उचित आदेश पारित करेंगे। यदि दावेदार एमवी संशोधन अधिनियम की धारा एक सौ चौंसठ या एक सौ छियासठ के तहत सहारा लेता तो जैसा जैसा भी मामला हो उन्हें बीमा कंपनी के नोडल अधिकारी नामित और अधिकारी को दावा याचिका में प्रतिवादी के रूप में दुर्घटना के स्थान पर उचित पक्ष के रूप में शामिल होने का निर्देश दिया जाता है। जहां पुलिस स्टेशन द्वारा प्राथमिकी दर्ज की गई है वह अधिकारी एमबी संशोधन अधिनियम की धारा एक सौ उनचास के तहत <coughs> लिए गए उपाय को निर्देशित करते हुए दावा ट्रिब्यूनल को सुविधा प्रदान कर सकते हैं। हाई कोर्ट द्वारा विधिक सेवा प्राधिकरण और राज्य न्यायिक अकादमियों से अनुरोध है कि वे कानून के जनादेश को सूचित करने के लिए एमबी संशोधन अधिनियम की धारा एमबी पैंसठ संशोधन अधिनियम 2022 के अध्याय 11 और 12 के प्रावधानों के संबंध में सभी हितकारों को जल्द से जल्द संवेदनशील बनाया जाए। एमबी संशोधन अधिनियम 2022 के नियम 30 के संसद शासनादेश के अनुपालन के लिए यह निर्देश निर्देश निर्देशित किया जाता है कि बीमा कंपनी द्वारा देयता पर विवाद करने पर दावा ट्रिब्यूनल स्थानीय आयुक्त के माध्यम से साक्ष्य दर्ज करेगा। ऐसे स्थानीय आयुक्त की फीस पर खर्चा खर्चा बीमा कंपनी द्वारा वहन किया जाएगा। एमबी के प्रावधानों को पूरा करने के उद्देश्य से हितकारों को समन्वित करने और सुविधा प्रदान करने के लिए राज्य प्राधिकरण द्वारा एक संयुक्त वेब पोर्टल प्लेटफॉर्म विकसित करने के लिए उचित कदम उठाए उठाएंगे। संशोधन अधिनियम और नियम किसी भी तकनीकी एजेंसी के समन्वय में बड़े पैमाने पर जनता के लिए अधिसूचित किए जाएं। पीठ 9 सितंबर 2018 को इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा पारित अंतिम आदेश को चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई कर रही थी। 2018 में एम ए सी टी ने एक मृत दुर्घटना द्वारा दा, द्वारा दावा याचिका की अनुमति दी गई और सात परसेंट ब्याज के साथ इकतीस नब्बे रुपये का ब्याज दिया। आश्रितता को की हानि की गणना करते समय मृतक की वार्षिक आय तीन लाख नौ हजार छः सौ छियासठ रुपये मानी गई। यह माना गया कि वाहन परमिट की शर्तों के अनुसार संचालित नहीं किया जा रहा था और बीमा पॉलिसी के नियमों और शर्तों के उल्लंघन का उल्लंघन कर रहा था, इसलिए उल्लंघन करने वाले वाहन मालिक को मुआवजे का भुगतान करने के लिए उत्तरदायी ठहराया गया। अपीलकर्ता ने हाई कोर्ट के समक्ष देयता के मुद्दे पर यह तर्क देते हुए अपीलकर्ता के दिशा निर्देशों का कोई उल्लंघन नहीं किया गया है। यह प्रस्तुत किया गया कि उल्लंघन करने वाले वाहन का दायित्व की क्षतिपूर्ति बीमा कंपनी द्वारा की गई थी। अपीलकर्ता ने आगे तर्क दिया कि उसके पास उस मार्ग पर विश्वास करने और चलाने के लिए विशेष रूप से अस्थायी प्राधिकरण तथा जिसके लिए शुल्क का भुगतान किया गया था। हाईकोर्ट ने हालांकि एमएसीटी के निष्कर्षों की पुष्टि की और वाहन की मालिक मूल परमिट को प्रस्तुत करने में विफल रहा और परिवहन विभाग ने से व्यक्ति को बुलाने के बाद भी समान प्रमाण पत्र नहीं कर सका। नाराज होकर पक्षकार ने supreme court का रुख किया। हाईकोर्ट ने सर्वप्रथम यह नोट किया कि राजेश त्यागी के मामले में दिल्ली हाई कोर्ट ने 90 से 120 दिन के भीतर मोटर दुर्घटना वाहनों के समयबद्ध निपटाने के लिए दावा ट्रिब्यूनल सहमत प्रक्रिया तैयार की, जो 2010 में छः महीने तक इसके कार्यान्वयन को केवल प्रायोगिक प्रयोजन के रूप में प्रशिक्षण के लिए लागू करने का निर्देश दिया। खंडपीठ ने हाई कोर्ट ने ने कहा, हाईकोर्ट ने दिल्ली पुलिस को सीएटीपी के कार्यान्वयन के लिए दुर्घटना जांच नियमावली तैयार करने का भी निर्देश दिया। आउटपुट में इसने मोटर दुर्घटना मुआवजा योजना में क्रांति ला दी, जिसके कारण तेरह दावेदारों को 120 दिनों के भीतर दुर्घटना मुआवजा प्राप्त हुआ। 2017 में supreme court ने सभी राज्यों को संशोधित सीटीएपी कानून लागू करने का निर्देश दिया, लेकिन एम आर कृष्णमूर्ति बनाम New India Insurance Company Limited में supreme court को इस तथ्य से अवगत कराया गया कि अखिल भारतीय स्तर पर दावा ट्रिब्यूनल द्वारा संशोधित सीएटीपी का कोई प्रभावी कार्यान्वयन नहीं किया गया। इसके बाद न्यायालय ने राष्ट्रीय विधिक सेवा प्राधिकरण को इस मामले को उठाने और विभिन्न हाई कोर्ट के समक्ष समन्वय और सीओ इक्कीस संचालन संचालन में इसकी निगरानी करने का निर्देश दिया। इसके अलावा संशोधित सीटीएपी के कार्यान्वयन के लिए दावा ट्रिब्यूनल के पीठासीन अधिकारी, वरिष्ठ पुलिस अधिकारी और बीमा कंपनी को संवेदनशील बनाने के लिए राज्य न्यायिक अकादमियों को भी निर्देशित किए गए थे कि अंत में इस न्यायालय में भारत भर में दावा ट्रिब्यूनल को मोटर दुर्घटना दावा वार्षिकी थामा जमा योजना को लागू करने का निर्देश दिया। इसके बाद अध्याय ग्यारह तीसरे पक्ष के जोखिमों के खिलाफ मोटर वाहन का नियम और अध्याय बारह दावा ट्रिब्यूनल को मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 के अनुसार संशोधित किया गया। धारा 146 पर क्या मोटर वाहन का बीमा आवश्यक है, पीठ ने कहा। एमवी संशोधन अधिनियम विशेष रूप से अध्याय 11 की धारा 146 का अवलोकन करने करने पर यह स्पष्ट है कि एक मोटर वाहन सार्वजनिक स्थान पर नहीं चल सकता और ना ही सार्वजनिक स्थान पर उपयोग करने की अनुमति दी जाती है जब तक कि बीमा ना हो। केंद्र सरकार ने राज्य सरकार, स्थानीय प्राधिकरण या किसी अन्य राज्य परिवहन उपक्रम के स्वामित्व वाले वाहनों को बीमा से छूट को निर्धारित किया गया यदि वाहन का उपयोग किसी वाणिज्यिक उद्यम से जुड़े उद्देश्य के लिए नहीं किया जाता है। पीठ ने मुआवजे के अनुदान के लिए ट्रिब्यूनल के समक्ष दावे को संशोधित करने के लिए संबंधित प्रावधानों को भी देखा और इस मामले में पीठ अपील को खारिज कर दिया और एमएसीटी और और हाई कोर्ट के आदेश की फिर से पुष्टि की। ये 2022 का एमएसीटी का landmark judgement है जो आप लोगों के समक्ष मैंने रखा और कोशिश किया कि आप लोग को समझ गए, बट इसके बावजूद इसमें बहुत ज़्यादा शुद्ध हिंदी का उपयोग किया गया। तो अगर आप लोगों को समझ में नहीं आता है तो आप लोग बताइएगा, उसको एक नॉर्मल हिंदी में अनुवाद करके आप लोगों के समक्ष रखा जाएगा, दोबारा बताया जाएगा। आशा करता हूँ समझ गए होंगे और आप ये चीज़ जो नॉलेज है आपकी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होगा और आप इसका फ़ायदा उठाएंगे। तो मैं फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ, एक नए जोश के साथ। और हाँ, जाने से पहले ये ज़रूर कहूँगा कि अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑल पे कर लीजिए ताकि मेरी कोई भी नई से नई वीडियो हो जो आप तक आसानी से पहुंच सके और उस वीडियो को सबसे पहले आप देख सकें। तो प्लीज़ सब्सक्राइब और चैनल। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।